हलो फ्रेंड्स आज हम करेंगे MS Excel MC Group पार्ट टू सो लाइक, शेर, सस्क्राइब माई चैनल चलिए कोशन नम्पर फास्ट है आपका विच ओफ दा फॉलोईंग इस लेटस वर्जन ओफ एक्सल इसका मतलब है इनमें से कौन सा एक्सल का लेटस वर्जन है तो आपको चार ओप्शन दिये गए है इनमें से जो बिल्कुल राइट अंसर है वो है आपका B 2019 चलिए आपका सेकिंड कोशन है एक्सल फाइल्स हैव एट डिफॉल्ट एक्स्टेंशन ओफ इसका मतलब है MS Excel की जो डिफॉल्ट फाइल होती है उसका एक्स्टेंशन क्या होता है आपको जो है चार ओप्शन दिये गए है और इसमें आपका विल्कुल राइट अंसर जो है वो है B.XLSX यह हम जो भी अभी तक का लिटस वर्जन यूज़ कर रहे है 2007 से लेके 2019 तक उसका एक्स्टेंशन आपका यही होगा उसका जो आपका विल्कुल राइट अंसर होगा आपको जो है चार ओप्शन दिये गए है इसमें आपका जो विल्कुल राइट अंसर होगा वो है B.XLS आपका जो है इसमें इंपोर्टन यह है कि 2003 में आपका .XLX था और फिर उसके बाद जो है आपका 2007 के बाद .XLSX लग जाएगा Question number आपका जो है फोर्थ है Hyperlink can be Hyperlink आप कहां पे create कर सकते है तो आपको जो है इसमें चार ओप्शन दिये गए है चार ओप्शन में से आपका राइट अंसर है D. All of these क्योंकि आप जो Hyperlink है उसका use text पे भी कर सकते है, pictures पे भी कर सकते है और drawing objects पे भी कर सकते है Question number 5 आपका What is the shortcut key to hide entire row अगर आप entire row को hide करना चाते है तो किस shortcut key का use करेंगे आपको जो option में 4 shortcut key दी गई है तो इसमें आपका जो इलकुल राइट अंसर है वो है आपका D. Control plus 9 का use करके आप जो है row को hide कर सकते है अब आपका next question is 6 What is the shortcut key to hide entire column अब आपसे पूछा गया है entire column को अगर आप hide करना चाते है तो कौन से shortcut key use करेंगे इसमें भी आपको 4 shortcut key दी गई है इसका right answer जो आपका C है Ctrl plus 0 Question number 7 ता आपका What is the symbol of multiplying देखिए आपको चार जो है option दे गए है इसमें जो आपका right answer है वो है C आप इसे जो है a star is दो बोल सकते है next question आपका Which of the following is not a term of MS Excel इनमें से कौन सा term है जो MS Excel में नहीं आता है आपको जो है options दिये गए है इनमें से आपका बिल्कुल जो right answer है वो आपका जो है होगा C document आपका right answer है next question आपका collection of worksheet is called आपकी जो है worksheet के collection को कहते है आपको चार option दिये गए है इसमें से right answer आपका C workbook आपका जो है next question है how many sheets are there in Excel workbook by default इसका मतलब है कि Excel की जो आपकी workbook होती है उसमें जो आपको by default कितनी sheet पहले से होती है open आपको जो है चार option दिये गए है इसमें आपका बिल्कुल right answer है वो है B 3 next question आपका to minimize the currently selected window अगर आपने selected window को minimize करना है तो आप क्या press करेंगे आपको जो है आपके question के according जो है चार option दिये गए है तो आपका जो right answer है वो है T control plus F9 next question आपका to maximize the currently selected window अगर आपको currently जो है आपती selected window को maximize करना है तो आप इनमें से जो है right answer आपका होगा वो है आपका C control plus F10 question का next आपका the main uses in Excel Excel का जो है main use क्या है आपको जो है आपके question के according जो है चार option दिये गए है इनमें से जो आपका बिल्कुल right answer है वो है आपका D all of these next question आपका who is father of MS Excel MS Excel के father कोन है आपको जो है चार option दिये गए है इसमें आपका right answer है C Charles Simone अब आपका next question है which term is used to join the selected cell into one cell इनमें से कौन सा term है जो selected cell को एक cell में add करता है आपको जो है चार option दिये गए है इसमें से जो आपका बिल्कुल right answer है वो है B आपका right answer है merge आपकाई करें केश्य कर्सकार mês hall